हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल naina boutique में। मैं हूं आपका दोस्त सैयद परवेज़। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हमारी जो हिप पे झोल आती है या थाई में झोल आती है वो क्यों आती है, उसका कारण क्या है, आज की वीडियो में यही बताने वाला हूं। आपको नाप लेने का सही तरीका बताऊंगा कटिंग के संग संग, तो कटिंग भी सीखो यहाँ पर आप और नाप भी सही लेना सीखो थाई का। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं और सीखते हैं कुछ नया। तो दोस्तों आप यहाँ पर देखते होंगे जो एक प्रॉब्लम आ रही है वो क्यों आ रही है। आप देखते होंगे इसकी जो हिप पे है वो टाइट है और यहाँ पर झोल आ रही है, तो इसका क्या कारण होता है और ये थाई में हमारी जो झोल आ रही है ये यहाँ पर क्यों आ रही है और किस तरीके से सही होगी, और ये गलती क्या होती है जो हम लोग गलतियाँ कर देते हैं, इसमें क्या करना चाहिए जो बिल्कुल सही होगी। ये होता है कि हम थाई अगर टाइट नाप लेंगे ना तो यहाँ पर इस तरह की सिकुड़न आएगी, और अगर हम थाई को बिल्कुल परफेक्ट तरीके से कटिंग करेंगे और फलाई की गोलाई सही देंगे ना तो ये प्रॉब्लम बिल्कुल भी नहीं आएगी। तो चलिए यहाँ पर शुरू कर। तो सबसे पहले हमने यहाँ कपड़े को बिछा लिया है इस तरीके से और यहाँ पर लगा लेंगे निशान, ठीक है, इस तरीके से। अब निशान लगाने के बाद में अब जैसे हमारा इसका जो भी नाप हो, मैं आपको केवल निशान लगा के और समझाने की कोशिश करूँगा कि आपके समझ में आ जाए। जैसे यहाँ पर हमने लगाया एक निशान लंबाई का, लंबाई रख ले रहे हैं अड़तीस इंच और ढाई इंच नीचे बॉटम में फोल्ड होने के लिए। अब यहाँ पर हम इसकी जो लटक रख रहे हैं वो रख रहे हैं यहाँ पर छत्तीस इंच के हिसाब से, तो छत्तीस इंच का फोर भाग हो गया नौ इंच इस प्रकार, और इसको कर लेंगे बिल्कुल सीधा सीधा। वीडियो बहुत छोटी सी है, वीडियो पूरा देखें और वीडियो आप पूरा देखेंगे ना तो आपकी कुछ समझ में आएगा, वरना बिल्कुल कुछ समझ में आने वाला नहीं है अगर वीडियो आप स्किप करेंगे। सबसे पहले तो हम यहाँ पर जो एक निशान लगाते हैं पॉकेट का, वो भी बताऊंगा आपको। वो लगा रहा हूँ मैं सवा सात इंच पे। सवा सात इंच का निशान लगाने के बाद अब यहाँ पर हम हल्का से देंगे क्रॉस, सॉरी यहाँ शेप, ये हमने शेप दे दिया। शेप देने के बाद में यहाँ पर हम पॉकेट का जो फैलाव रखेंगे वो रखेंगे ढाई इंच का, और उसको इस तरीके से यहाँ पर हम निशान लगा देंगे। अब बात आती है यहाँ पर कि हमारे हिप पे झोल क्यों आती है। तो सबसे पहले हमारी जैसे मानो थाई यहाँ पर है चौबीस इंच, ट्वेंटी फोर, चौबीस इंच है, तो चौबीस इंच हम इस तरीके से यहाँ पर हम नापेंगे चौबीस का हाफ, तो कितना हो गया बारह इंच। अब बारह इंच जब हमने नाप लिया ना, तो, तो दोस्तों यहाँ पर हम गलती क्या करते हैं, गलती मान लो यहाँ पर जब हम अपने थाई को नापते हैं, यानी कि इस तरीके से झोल आती है, तो हमें थाई किस तरीके से नापना चाहिए, चलो मैं आपको दिखाता हूँ।
तो हमें यहाँ पर क्या करना है, सबसे पहले नाप लेना है सही तरीके से। हम नाप जो लेंगे वो इस प्रकार लेंगे, ये देखिए फिटिंग की पैंट का जो हमें नाप लेना है इस तरीके से लेना है और यहाँ पर इतनी लूजिंग रहना चाहिए।
और लूज पैंट का जो नाप लेंगे वो हम इस प्रकार लेंगे, या कस्टमर जब पहने हो पैंट तो आप उससे पूछ लें कि आपकी पैंट थाई में सही है, लूज या टाइट तो नहीं है। जब अगर वो बोल दे कि ना भाई ये हमारी पैंट सही है, तो आप उसकी पैंट का नाप कुछ इस तरीके से ले सकते हैं, इस प्रकार, ठीक है। इस प्रकार लेने के बाद में और आप अपनी कटिंग कर सकते हैं। अगर वो कोई पजामा वगैरह पहना है, लोअर वगैरह, तो कोई बात नहीं है, तो आप इस तरीके से फिटिंग का नाप ले लें। आपको यहाँ पर नाप लेना है, ना नीचे लेना है ना बिल्कुल ऊपर लेना है, आपको यहाँ बिल्कुल इस तरीके से नाप लेना है फिटिंग की पैंट में, जैसे कि है 24 यानी 24 इंच। तो बस नाप लेने का यही तरीका है। चलिए हम काउंटर पर चल के और कटिंग करते हैं शुरू।
अब दोस्तों आपने यहाँ पर देख ली, मैंने आपको समझा दिया थाई किस तरीके से नापना है। थाई आपको टाइट नहीं नापना है, टाइट नापने के अगर आप नापते हैं ना तो यहाँ पर झोल आ जाएगी। अब हमने देखो थाई नापी 24 इंच, 24 का हाफ रखा 12 इंच और 12 का हाफ इस तरीके से कर देंगे 6 इंच, ठीक है। डबल फोल्ड कर दें, कोई इंच का अगर नहीं नापना चाहते हैं तो डबल फोल्ड कर दें सीधा सीधा। अब यहाँ पर मेन पॉइंट जो आता है वो ये आता है कि हम अपनी फलाई की गोलाई कितनी रखें। दोस्तों कुछ लोग यहाँ पर क्या कर देते हैं, सवा इंच रख लेते हैं, कोई डेढ़ इंच रख लेता है, कोई तो एक ही इंच रखता है। तो दोस्तों आप ना यहाँ सवा इंच लेंगे ना ना एक इंच लेंगे, यहाँ पर आप डेढ़ इंच लेंगे नॉर्मल साइज़ों में। और जो हैवी साइज़ होते हैं जिनकी कमर होती है चालीस बयालीस, तो उनके लिए आप लेंगे पौने दो इंच। पौने दो इंच से ज़्यादा बिल्कुल भी नहीं लेंगे, चाहे कितना ही हैवी आपका साइज़ हो। तो मैं यहाँ पर लूँगा नॉर्मल साइज़ है डेढ़ इंच, और डेढ़ इंच को इस तरीके से बिल्कुल सीधा सीधा करके लगा दूंगा, ठीक है। ये देख सकते हैं आप, ये मैंने लगा दिया। अब आपको गोलाई कैसे देना है, देखो गोलाई आपको इस तरीके से नहीं देना है, ये देखिए, ठीक है। आपको गोलाई देना है इस प्रकार, यानी कि गोलाई की जो लेंथ हो ना वो थोड़ी लंबाई में हो, एकदम गोल ना हो। क्योंकि जब हमारी पैंट पहनते हैं जो गिदरी होती है नीचे की साइड गिदरी वाली जो और हिस्सा होता है, वो अगर आप बिल्कुल खड़ा ले लेंगे इस तरीके से गोलाई कर लेंगे तो यहाँ से क्या होगा पता है, ये पहनते टाइम झोल भी मारेगी नीचे और ये उधड़ेगी भी जल्दी। तो आप अगर इस तरीके से गोलाई लेते हैं ना तो बिल्कुल भी आपकी ना झोल मारेगी ना उधड़ेगी। यह है सबसे बेस्ट तरीका। अब मैं आपको बता दूं सामना किस तरीके से रखें। मान लो यहाँ पर आपका जो भी साइज़ हो, यहाँ आधा इंच लें। ये तो मैंने निशान आपको फलाई की गोलाई के लिए बताया था कि निशान मैंने नाप के नहीं बताया है। अब जो भी आपका सामना हो, जैसे मान लो यहाँ पर कमर 34 इंच है तो यहाँ पर साढ़े आठ रखें और आधा इंच का सिलाई मार्जिन दें और इस तरीके से लगा लें। ये चीज़ देखें। अब दोस्तों कुछ लोग क्या करते हैं कि थाई को लूज नापते हैं। अगर आपने कमर सही नापी है ना तो आपकी थाई अगर लूज होगी तो आपकी कटिंग के टाइम ही आपकी कटिंग बता देगी कि हमारी थाई यहाँ पर लूज है। वो कैसे?
जैसे आप मान लें कि आपका निशान तो सीधा हमारा ये है, हल्का सा क्रास है, हल्का सा क्रास का मतलब है पैंट हल्की सी लूज है, यानी कि फिटिंग उसकी सही है। अगर ज़्यादा ही लूज है तो आपकी इस तरीके से जाएगी सिलाई, ये देखो, यानी कि निशान इस तरीके से जाएगा, तो आपकी थाई समझ लो लूज हो रही है बहुत। अगर ये निशान क्रास में जा रहा है और ये निशान अगर आपका सीधा है और हल्का सा उधर को क्रास है तो समझ लो आपकी पैंट बिल्कुल सही है। और आपको बिल्कुल फिट पैंट चाहिए तो एक चीज़ का ध्यान रखें, ये आपका निशान बिल्कुल सीधा सीधा आना चाहिए इस तरीके से, यानी कि बिल्कुल ही फिट चाहिए। बहुत से लोग बिल्कुल फिट पैंट पहनना चाहते हैं तो आपका निशान आएगा ये। तो मैंने यहाँ पर ये निशान आपको बता दिया। बताने के बाद में यहाँ पर काफ़ी निशान लग चुके हैं, मगर हमारा जो थाई का निशान है वो ये वाला है, मैंने आपको बता दूं। उसके बाद में आप यहाँ पर रखेंगे बॉटम, इस तरीके से बॉटम निकालेंगे, ठीक है। तो यहाँ निशान लगा देंगे। उसके बाद नीचे तुरपाई वाला। अब यहाँ पर काफ़ी लोगों की प्रॉब्लम आती है कि मोरी जब हम प्रेस करते हैं तो अंदर की साइड उचकती है। वो क्यों उचकती है? कुछ लोग गलती ये करते हैं पैंट कटिंग करते टाइम कि उन्होंने जैसे थाइस की चौबीस है तो उन्होंने सीधा सीधा यहाँ पर ले लिया सवा दो इंच या ढाई इंच और इसका बॉटम मान लो है चौदह इंच, ठीक है। तो उन्होंने यहाँ ये लगाया दो सवा दो का निशान और डायरेक्ट उन्होंने चौदह इंच का हाफ रख दिया सात इंच। और इस तरीके से उन्होंने यहाँ पर ऐसे रखी स्केल और निशान लगा दिया। ये देखो मैं आपको पूरा दिखाता हूँ निशान लगा के, ये निशान लगा दिया इस तरीके से और यहाँ हल्का सा क्रास। अब दोस्तों इस तरीके से जो पैंट कटिंग होगी ना तो आपका अंदर का पैंचा उचकेगा। इस तरीके से कटिंग करते हैं, हम भी करते हैं, मगर कब करते हैं? जिसकी थाई होती है तीस इकतीस इंच, उन लोगों के लिए कटिंग करी जाती है। जैसे हमारा थाई में जो जोड़ आता है बैक पार्ट में, वो हमारा जोड़ बच जाए, इसलिए कटिंग करते हैं। तो उसका तरीका क्या है कटिंग करने का, हमें यहाँ पर आधा इंच अपने इस निशान से इस निशान पर इस तरीके से क्रॉस करना होता है। ये देखिए इस तरीके से जब आप इस तरीके से क्रॉस करेंगे ना, इस नीले वाले निशान पर कटिंग करेंगे और इस पे नहीं करेंगे गुलाबी वाले पे, नीले वाले पे करेंगे ना, तो बिल्कुल पैंट आपकी सही आएगी अगर इस तरीके से कटिंग करते हैं। मगर आपको जब नॉर्मल थाई है और नॉर्मल क्या नाम है आप पैंट कटिंग कर रहे हैं तो आपको यहाँ पर हमेशा इस तरीके से कटिंग करना होगी। मैं आपको बताऊं, जैसे हमारी थाई है यहाँ चौबीस इंच, चौबीस का हाफ रखा हमने कितना, बारह इंच ये रख लिया। अब बारह इंच हम रखेंगे यहाँ पर, ठीक है। कैसे, जैसे ये निशान है हमारा ये वाला, इतनी दूर करनी से, तो सबसे पहले तो यहाँ निशान लगाएंगे इस प्रकार, उसका हाफ रखेंगे बारह इंच, इस निशान से बारह इंच यहाँ पर नापेंगे, ठीक है। उसका हाफ करेंगे छः इंच। आप इस तरीके से डबल फोल्ड करके भी और निशान लगा सकते हैं, ठीक है, इस तरह। अब दोस्तों आपका जो चौदह इंच बॉटम है तो दोस्तों हमने जब सेंटर का निशान लगा लिया, ये वाला एक सेंटर का हमने निशान ये लगाया और एक सेंटर का निशान ये लगाया। आप चाहें तो इस तरीके से क्रीज का निशान भी लगा सकते हैं पूरा पूरा, ठीक है। इस प्रकार मैं लगा दे रहा हूँ जिससे आपको पहचान सही तरीके से हो जाएगी। अब दोस्तों हम निकालेंगे, जैसे मैंने ये निशान लगाए हैं बिल्कुल गलत हैं, ठीक है। अगर इस तरीके से आपको पैंट कटिंग करना है तो आप ज़्यादा थाई जिनकी हो तीस इकतीस तो करें और यहाँ पर इस तरीके से क्रॉस करें। अगर आपको सही कटिंग करना है, बॉटम बिल्कुल सेंटर में निकालना है और आपकी मोरी अंदर ना भागे, तो आप यहाँ लेंगे सेंटर का निशान। इसमें चौदह इंच चौदह का हम फोर भाग करेंगे और इस निशान से सेंटर क्रीज वाले निशान से हम लेंगे साढ़े तीन इधर और इधर साढ़े तीन इंच, ठीक है। तो ये हो गया हमारा, ये देखिए साढ़े तीन इंच इधर, तो साढ़े तीन क्रीज से इधर हो गया और साढ़े तीन क्रीज से इधर हो गया। उसके बाद आप निशान लगाएंगे तो हमारा जो बॉटम आएगा बिल्कुल सेंटर में आएगा इस तरीके से। ये देखिए अब मैं आपको निशान लगाऊंगा इस गुलाबी वाले कलर से, जो सही वाले निशान है, हल्का सा क्रॉस। उसके बाद में फिर हम इस तरीके से स्केल रखेंगे और यहाँ पर निशान लगा देंगे। अब आप देख सकते हैं कि जो सेंटर में निशान है वो बिल्कुल गुलाबी वाले चाक का है, ठीक है, चौक का, और यहाँ पर जो है नीले वाला वो एक तरफ को है। तो आपको जो कटिंग करना है ना वो बिल्कुल सेंटर में करना है। अब बात आती है कि हम अपने बैक पार्ट में हिप जो हमारी टाइट होती है वो क्यों हो रही है। हिप इस वजह से टाइट हो रही है कि यहाँ पर रखेंगे हम आधा इंच लगाएंगे हिप का जो मार्जिन जाता है ना सिलाई का, वो वाला निशान। अब मान लो हिप है हमारी इसकी छत्तीस इंच, छत्तीस का हम फोर भाग करेंगे नौ इंच, इस तरीके से आधा इंच की लूजिंग देंगे बैक पार्ट में और सीधा सीधा निशान लगा के कटिंग कर लेंगे, ठीक है। और ढाई इंच का मार्जिन यहाँ देना है सीट जुड़ाई के लिए, एक इंच प्लेट के लिए देना है। मैंने यहाँ पर आपको बता दिया, बैक पार्ट में आप रखेंगे सवा दो इंच फिटिंग के पैंट में, लूज पैंट में रखेंगे ढाई इंच प्लेटों वाली में, यहाँ पर रखेंगे आप बैक पार्ट में सवा इंच।
अब हमारी जो हिप टाइट होती है वो क्यों होती है कि हिप हम टाइट नाप लेते हैं और टाइट के हिसाब से ही हम यहाँ पर रख देते हैं, जिसका कारण से झोल आ जाती है। अगर आप सही नापते हैं तो कभी भी झोल नहीं आएगी। तो वीडियो थी आज की यही, मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में।